स्टुडेंट्स आप लोगों के लिए एक वेकंसी आउट होई है आई पीए की तरफ से यानिकि इंडियन वोट एसोसियेशन की तरफ से इंडियन पोट एसोसियेशन बेसिकली यहाँ पर इंडिया में जितने भी मेजर पोट्स उनको और्गनाईज करने का काम करती है उनको लोगाउट करती है तो जितने भी मेजर पोट्स हैं उनकी तरफ से दो अलग अलग तरीके की वेकंसी आई है एक वेकंसी ऐसी है जिसमें experience required है और एक वेकंसी ऐसी है जिसमें कोई experience नहीं चाहिए ठीक है तो यह वेकंसी क्या है देख लेते हैं देखें दीन दयाल पोट की तरफ से साथ में से तीन अन्रिजर्व काटेगरी के लिए हैं दो ओबीसी के लिए और एक एसी काटेगरी में हैं मोरेगाउट में अगर हम देखें तो तीन में से तीनों अन्रिजर्व काटेगरी के लिए हैं न्यू मैंगलोर पोर्ट में देखें तो एक वेकंसी अन्र और एक OBC काटेगरी के लिए है ठीक है न फिर वहीं पर CP पोर्ट की तरफ से देखें तो तीन में से दो वेकंसी अन्रिजर्वड और एक OBC काटेगरी के लिए है चिन्ने पोर्ट की तरफ से देखें तो एक वेकंसी जो है पूरी की पूरी अन्रिजर्व काटेगरी के लिए ह ठीक है ना फर KP पोर्ट पर हम देखें तो यहाँ पर आठ में से चार अन्रजव काटेगरी के लिए हैं, दो OBC के लिए है और एक SC काटेगरी में आ जाती है और एक वेकेंसी अगर आप यहाँ पर देखें तो यह मिलता है कि जिनका online registration है, ठीक है न वो 28 October से शुरू हो चुका है और 20 November तक किया जा सकता है, इसमें जितनी वेकेंसी हैं अगर आप ध्यान देंगे तो सारी की सारी civil engineering के students के लिए हैं, ठीक है, हाला कि अगर आप देखते हैं, assistant executive engineer और junior executive की है, दोनों वेकेंसी के लिए प्लूमा की बच्चे अपलाए नहीं कर सकते, इसमें जो assistant executive engineer की post है, इसमें आपको कम से कम 2 साल की experience की जरुवत है, लेकिन junior executive civil के लिए apply करने के लिए आपको कोई experience की जरुवत नहीं है, और यह चीज़ क्लियरली यहां पर नीचे दी भी गई है, कि अगर मैं यहां पर lectures के साथ industrial commercial या government undertaking में काम किया हो, junior executive के लिए clearly लिखा है कि को experience नहीं चाहिए, लेकिन आपका BTEC होना चाहिए, और उसमें कम से कम 60% आपने acquire की होने चाहिए, अपने BTEC के दौरान, ठीक है, फिर इसमें जो important point दिया है कि आप अगर इन में से किसी भी post के लिए apply करना चाहते है तो आपकी maximum age 30 साल हो सकती है, unreserved category को ध्यान में रखते हुए, लेकिन आपको age relaxation भी मिल जाता है, age relaxation कैसे मिल जाता है, कि अगर आप SCST category में लाए करते हैं तो 5 साल का, OBC class में आते हैं, non-crimalier, तो फिर 3 साल का, person with benchmark disability है, तो फिर 10 साल का, और अगर आप उसके साथ SCST category में भी लाए करते हैं, तो 15 साल का हो जाएगा, और OBC के लिए 13 साल का हो जाएगा, ठीक है, तो अब यहाँ पर देखें, तो एक सवाल यह आपके अंदर हो सकता अभी तक, कि सर, यह किस state के student supply कर सकते हैं, तो आप Indian citizen होने चाहिए, तो आप अपलाई कर सकते हैं, कोई ऐसी problem नहीं ह इसमें, ठीक है, ना, अच्छी बात यह है, कि इन्होंने इसमें पैकेज में भी यह दिया हुआ है, कि पैकेज के अंदर आपको basic pay, उसके ओपर 35% allowances, फिर graduate, provident fund, और HR, और जितने medical benefits वगएर आपको मिल सकते हैं, वो हर एक चीज़ आपको इसमें मिलती है, तो एक बहुत अच्छी विकिंसी बन जाती है, exam pattern की बात करते हैं, तो इसमें CBT based test होगा, और इसके साथ-साथ इसमें interview भी है, ठीक है, इसमें यह चीज़ दी गई है, कि technical civil engineering से 100 सवाल होंगे, reasoning के 15 सवाल होंगे, aptitude के 15, general awareness के 15, English language के 15 सवाल होंगे, total 160 सवाल बनेंगे, sorry, sorry, गल्द हो गय number of question यह marks होगे, total 160 marks का paper होगा, और number of question आपके 110 होगे, जिसमें 50 सवाल civil के है, 15 reasoning के, 15 aptitude के, 15 awareness के और 15 English language के, तो यहाँ पर जो 50 सवाल technical के हैं, वो एक सवाल 2 marks का है, इस वज़े से वो 160 total number बन रहा है, दो घंटे का examination है, negative marking भी है, one fourth marks की, यानि कि 0.25 marks की negative marking है, हर गलत answer के पर candidates की short listing के लिए दिया गया है, कि minimum आपको इतना अचीव करना होगा, देखिए वो एक अलग बात है, लेकिन एक cut off जो इसमें भी आएगी, उसके basis पर आपका final selection होगा, और इसमें आपका interview कभी एक process इसमें mention किया गया है, application fee की वागर हम बात करते हैं, तो unreserved category के लिए 400 र रुपए है, SC, ST और women candidates के लिए 200 रुपए है, और ex-servicemen and person with benchmark disabilities के लिए no fee, ठीक है, इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है, कि आप examination, जो center है आपका, वो सारी states की capital में पढ़ेगा, इन्होंने इसमें लिखा है, और जो major port cities हैं इंडिया की, वहाँ पर भी पढ़ेगा, बा और आपको ये भी बता दिया जाएगा, कि आपका जो exam है, वो कहाँ पर किस city में होने वाला है, तो online date of date of online examination 21 दिन पहले आपको बता दी जाएगी, ठीक है, इसमें साथ के साथ जब आप paper देने जाएंगे, तो आप admit card लेके जाएंगे, अपनी original photo ID लेकर जाएंगे, ठीक है है कि आपको ये form apply करने के लिए जाना कहां पड़ेगा, ठीक है ना, इस form को apply करने के लिए, यहाँ पर clearly भी mention किया गया था, कि आप www.ipa.net.in पर जाएंगे, job openings और career में click करके उसके इंदर जाकि इस form को fill कर सकते हैं, हाला कि इस notification की अगर आपको जरूरत है, किसी detail की आपको जरूरत है, तो आप मेरे telegram group को भी join करेंगे, जो कि आपके लिए mandatory भी है, क्योंकि सारे exams की जो भी notifications आते हैं, हो सकता है कि आप से miss हो जाएं, लेकिन आप telegram group अगर जॉइन करके रखते हैं, तो miss नहीं होंगे, telegram group को नाम है शुभम अगरवाल सर test book, जिसका link आपको वीड notifications या जो भी information आती है, उस सब आपको regularly telegram group से मिलती है, तो join करें और इस वीडियो को like जरूर करें, so that कि आपको इस तरह की videos YouTube recommend करते रहें और आपके exams related information आपको मिलती रहें, धन्यवाल.